आप सभी का आपके अपने चैनल mystical Urja में बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ख़ास उपाय लेकर आई हूँ। आपके बच्चे अगर आपका कहना नहीं मानते, अगर आपको लगता है कि बच्चे आपकी बात को सुनते ही नहीं, वो हर बात को इग्नोर कर देते हैं, अपने बच्चे के ज़िद्दी और गुस्सैल व्यवहार से कई पेरेंट्स बहुत परेशान हो जाते हैं। उनको लगता है कि उनका बच्चा ज़िम्मेदार नहीं है या उनका बच्चा नियंत्रण से बाहर निकलता जा रहा है। वो हर दिन नई गलती करता है, हर दिन नया ऐसा काम करता है जिससे लोग भी परेशान होते हैं और पेरेंट्स भी परेशान होते हैं। तो बच्चों की बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। आज हम उसकी ही बात करेंगे। बहुत ही सिंपल Remedy के साथ, बहुत ही सिंपल उपाय के साथ आप अपने बच्चों के व्यवहार को नियंत्रित कर सकते हैं। कभी-कभी तो पेरेंट्स इतना परेशान हो जाते हैं कि वो बहुत जगह के चक्कर लगाते हैं, पंडितों के पास जाते हैं, उनसे उपाय पूछते हैं कि बच्चा कहना नहीं मानता। और इसके साथ-साथ कई जो पेरेंट्स हैं वो डॉक्टर्स के पास जाते हैं, साइकोलॉजिस्ट के पास जाते हैं कि उनके बच्चे के दिमाग में कुछ ऐसा तो नहीं है जिसकी वजह से वो दिन ब दिन ज़्यादा ज़िद्दी होता जा रहा है। तो आज की वीडियो में मैं आपको ये सारे उपाय एक साथ बताने वाली हूँ। आपका बच्चा किसी भी तरह से ज़िद करता हो, किसी भी तरह से वो कहना ना मानता हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, आप इस Remedy को कर सकते हैं। आपके घर में बहुत ही सिंपल तरीके के साथ इस Remedy को, उपाय को आपको यूज़ करने का तरीका बताऊंगी ताकि आपके बच्चे आपका कहना मानने लगें, आपकी दिक्कतें दूर होने लगें, आपकी परेशानियां दूर हो जाएं। हम यही चाहते हैं कि आपके जीवन से वो सब तरह की दिक्कतें दूर हो जाएं जिनको आप फेस कर रहे हैं। आपके जीवन में मुश्किलें जो हैं वो कभी ना रहें। चलिए आज के उपाय की बात करते हैं। आप सब लोगों के घर में पानी मौजूद होता है। पानी के लिए पहले भी बहुत सारी वीडियोस मैंने दी हैं, क्योंकि पानी एक ऐसी चीज़ है जो बिल्कुल प्योर है, जो बिल्कुल पवित्र है, जिसमें आपकी बातों को सुनने की शक्ति है। आप इस पानी को अभिमंत्रित कर सकते हैं अपने थॉट्स के साथ, अपनी बातों के साथ। पानी में इतनी अद्भुत शक्ति है कि वो जीवन देने वाला है, जीवनदायक है। पेड़ पौधों को और व्यक्ति को जब बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, बहुत ज़्यादा गर्मी महसूस होती है, एक घूंट पानी भी उसके लिए जीवनदायक बन जाता है। तो पानी की अद्भुत शक्ति को तो हम नकार नहीं सकते। ये उपाय मैं यहाँ पर इसलिए इस तरह से दे रही हूँ, सबसे सिंपल Remedy इसलिए दे रही हूँ क्योंकि घर पर माँ जो होती है वो बच्चे के सबसे ज़्यादा करीब होती है। माँ के साथ बच्चा बहुत ज़्यादा अटैच्ड होता है और अगर ये Remedy जो यहाँ पर मैं बताने वाली हूँ अगर वो माँ करती है तो उसका प्रभाव बच्चों पर सीधे रूप से होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब भी कोई उपाय किया जाता है सबसे ज़्यादा ज़रूरी है उसमें अपनी इंटेंशन को डालना, जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है किसी भी उपाय को करने के लिए। अगर आप अपनी इंटेंशन उसमें डालते हैं, अपने थॉट्स, अपने सोच उसमें डालते हैं, अपने विचार उसमें डालते हैं, तो वो उपाय बहुत जल्दी असर करता है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी यही है, हर वीडियो में मैं ये बताती हूँ। तो यहाँ पर तो बच्चों की बात है, तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पार्ट उनका ये रहता है कि माँ अगर करे, अगर माँ अपने विचार उसमें डाल दे, तो ये हो ही नहीं सकता कि बच्चों पर इसका असर ना हो। तो कैसे करना है आपको, एक ग्लास आप स्वच्छ पानी ले लें, जो पानी पीने वाला हो आप उसे ग्लास में डालकर अपने पास रख लें। जो भी माँ है, या आप पिता भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, घर में कोई भी कर सकता है, पर माँ का जो इफ़ेक्ट है वो सबसे ज़्यादा आएगा। आपने इस पानी के ग्लास को अपने हाथ में पकड़ना है और कुछ देर के लिए इंटेंशन करनी है कि आपका बच्चा बिल्कुल ठीक है, आपका बच्चा आपका कहना मान रहा है और आपका बच्चा जैसे आप कहते हैं वैसे ही करता है। ये इंटेंशन आपने उस समय पर ज़रूर डालनी है जब आपने पानी का ग्लास हाथ में लिया हो। इसके बाद आपने क्या करना है, इसके बाद आपने अपने अंगूठे के साथ वाली उंगली, जिसे हम तर्जनी उंगली बोलते हैं, इस उंगली से एक मंत्र उस पानी पर लिखना है। आपने इस तर्जनी उंगली से ये मंत्र जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, इसे पानी के ऊपर लिख दें। इसे लिखने से क्या होगा, ये मंत्र जो है ये सरस्वती मंत्र है, इस ये सरस्वती का बीज मंत्र है। इसको लिखने से माँ सरस्वती की सारी एनर्जीज इस पानी में आ जाएंगी और वो बच्चे को बुद्धि देने में, बच्चे को स्ट्रॉन्ग करने में, आपका कहना मानने में वो आपकी मदद करने लगेगा। इस मंत्र को आप 11 बार बोलें भी ज़रूर, लिखते हुए आप इसको 11 बार बोलें। ऐसा करने से आपका जो पानी है वो पूरे तरीके से अभिमंत्रित पानी बन जाएगा और उसमें पूरी शक्ति आ जाएगी। पानी में जो भी चीज़ मिला दो वो उसमें घुल जाती है। तो इसलिए आपको इस मंत्र की अभिमंत्रित शक्ति का इस्तेमाल करना है। इस पानी को आप अपने बच्चे को पिलाएं, रोज़ाना करके देखें, आपको कुछ ही दिनों में इसके रिजल्ट्स मिलने शुरू हो जाएंगे। बहुत ही अच्छा उपाय है, मैंने बहुत लोगों से करवाया है और उनको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी मिले हैं। छोटे से छोटा बच्चा हो, बड़े से बड़ा बच्चा हो, किसी भी उम्र के हों, आप इस उपाय को कर सकते हैं। बच्चे को भी ये समझ नहीं आएगा कि क्या किया गया है और वो कैसे चेंज हो रहा है। धीरे-धीरे उसके दिमाग के जो विचार हैं वो अपने आप ही बदलने लगेंगे, वो आपकी बात को मानने लगेगा, आपकी बात को सुनने लगेगा और ये चमत्कार आप भी देखकर हैरान हो जाएंगे। देखिए, बच्चों को समझाना या बच्चों को मनाना बहुत मुश्किल काम होता है, तो आपको ये कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आपका बच्चा कितना भी ज़िद्दी क्यों ना हो, आपको कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, बस ये काम करके देखें, धीरे-धीरे उसकी ज़िद अपने आप दूर होने लगेगी। बच्चे जो हैं वो बहुत ही कोमल स्वभाव के होते हैं, चाहे जितने भी ज़िद्दी क्यों ना हो, स्टबर्न क्यों ना हो, पर उनका स्वभाव अंदर से बहुत कोमल होता है, उसे आप जैसे भी ढाल सकते हैं। तो इस मंत्र की शक्ति से, इस पानी की शक्ति से आप उनकी ज़िद को कंट्रोल करने की कोशिश करें और देखेंगे कि जैसे जैसे वो ये पानी पीता है उसका ध्यान पढ़ाई में भी लगने लगेगा, उसकी ज़िद कम होने लगेगी, जो भी नेगेटिव प्रक्रियाएं हैं उसकी वो कम होने लगेंगी और धीरे-धीरे जैसे जैसे आप करते जाएंगे वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी।
और इस चमत्कार को देखकर आप भी हैरान होंगे कि इतना ज़्यादा परिवर्तन कैसे आ चुका है। तो ये परिवर्तन आप खुद कर सकते हैं, चमत्कार है पर आप इसको खुद कर सकते हैं। पानी की अद्भुत शक्ति का इस्तेमाल करके, मंत्रों की अद्भुत शक्ति का इस्तेमाल करके आप किसी के भी विचारों को बदल सकते हैं। बच्चे तो बहुत कोमल होते हैं, उनके विचार तो बहुत आसानी से बदले जा सकते हैं। देखिए, कभी-कभी बच्चों का कसूर नहीं होता, कसूर माँ-बाप का भी होता है। बच्चों की हमको बातें सुननी चाहिए, बहस नहीं करनी चाहिए। बच्चा ज़िद्दी है तो उसे प्यार से बिठाकर उसकी प्यार से बातों को सुनना चाहिए, उसकी बातों को समझना चाहिए। हम लोग कई बार ऐसा होता है कि पेरेंट्स जो हैं वो बच्चों की बात को सुन नहीं पाते और उसको दरकिनार कर देते हैं। जो बच्चा अपने आप को लोनली फ़ील करता है, अकेला फ़ील करता है, तो वो ज़िद्दी होता जाता है। तो इन बातों का भी ध्यान रखें। आप अपनी ही बातें उन पर थोपने की कोशिश ना करें, धैर्य से बैठकर उनकी बात को सुनें, ज़बरदस्ती ना करें। कुछ चीज़ों का पेरेंट्स को भी ध्यान रखना चाहिए। बाकी आपके पास जो मैंने ये मंत्र दिया है और ये पानी की आपको Remedy बताई है, इसको ज़रूर करें। इसका कोई भी नुकसान नहीं है, किसी को भी नुकसान नहीं होगा, ना आपको ना आपके बच्चे को, बल्कि मजबूती मिलेगी। तो चलिए इस उपाय को आजमा के देखिए और इसके अनुभव मुझसे शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको कोई भी लाभ मिला है। और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि आप लोगों के साथ-साथ और भी लोग इसे देख सकें और इसका लाभ ले सकें। आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दें, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।